Kangana Ranaut Bollywood की एक ऐसी एक्ट्रेस है जो अपनी फिल्मों को लेकर तो लाइमलाइट में रहती ही है, बल्कि अपने विवादित बयानों को लेकर भी चर्चा में बनी रहती है। वहीं अब Kangana Ranaut ने Bollywood के तीनों Khans अक्षय कुमार और कपूर पर अपना निशाना साध दिया है। बिना Bollywood बैकग्राउंड के भी Kangana Ranaut आज जिस मुकाम पर है, वहां पहुंचने के लिए कंगना ने काफी स्ट्रगल किया है। सालों मेहनत के बाद आज Kangana Ranaut Bollywood के सबसे बड़े एक्टर्स के लिस्ट में गिनी जाती है। वहीं अब कंगना ने एक इवेंट के दौरान ये खुलासा किया है कि उनके करियर की शुरुआती दिनों में उन्होंने कुछ ऐसे फैसले लिए थे जिस वजह से कंगना को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कंगना ने कहा कि जब जब मैंने उन फिल्मों का ऑफर ठुकराया है जिसमें खान, कुमार या कोई भी बड़ा हीरो मुख्य भूमिका में रहा हो, तब तब मुझसे लोगों ने कहा कि मैं क्यों अपना जीवन बर्बाद कर रही हूँ। लेकिन जब आपके पास अपना भविष्य के लिए एक ऐसा प्लान होता है जैसा किसी और के पास ना हो, तब लोगों को लगता है कि इस लड़की के साथ तो कुछ गड़बड़ है। कंगना ने आगे कहा कि मुझे लोगों के फ़ोन आते थे जब मुझसे बड़ी फिल्मों और पुरस्कार समारोह का बहिष्कार करने के पीछे के कारण पूछा जाता था। मुझे ये जानकर हैरानी होती थी कि वो ऐसा सोचते थे कि मैं अपना जीवन बर्बाद कर रही हूँ। मैं अभी जिस मुकाम पर खड़ी हूँ वो कोई एक्सीडेंट नहीं है। मैंने हमेशा से ही सोचा है कि मेरा इन चीज़ों पर उतना ही हक है जितना कि बाकी लोगों का, तो मैं अपने आप को किसी से भी कम क्यों समझूं। मुझे हमेशा से ही ये लगता था कि मेरा सपना जरूर एक दिन पूरा होगा। मैंने इसकी कभी भी योजना तो नहीं बनाई, लेकिन मेरे पास विजन था। एक समय था जब Kangana Ranaut को खान से लेकर कुमार तक के सभी बड़े-बड़े एक्टर्स के साथ फिल्में ऑफर होती थी, लेकिन Kangana Ranaut ने इन सभी फिल्मों को तब ठुकरा दिया था, जिसके बाद से ही Bollywood में कंगना के शत्रु बढ़ गए थे और उनका बॉयकॉट भी होने लगा था। कंगना ने हमेशा से ही Bollywood की पोल खोली है, वहीं अब इस बात का खुलासा करके सभी को हैरान कर दिया। फिलहाल Kangana Ranaut अपने अपकमिंग film धाकड़ के प्रमोशन को लेकर व्यस्त है। जल्द ही उनकी film 20 मई को रिलीज होने वाली है। film का ट्रेलर लोगों को काफी पसंद आया है और जिस तरह से इस ट्रेलर में Kangana Ranaut एक्शन सीक्वल्स करते हुए नजर आई, उसका बेसब्री से सभी को इंतजार है।